Okay, so hello and welcome guys, welcome back to Omnibulls. This is Hardeep Malik and first of all very happy Independence Day to all of you. तो आज आज़ादी का दिन है, आप भी थोड़ा मुझे आज़ादी में हेल्प कीजिए। Omnibulls में हमारे अभी 970 सब्सक्राइबर्स यहाँ पे हो चुके हैं, तो बस 30 सब्सक्राइबर्स और बचे हैं, तो आप भी अपने दोस्तों को बोलिए सब्सक्राइब करें चैनल को and then we are good to go. अपने 64,000 व्यूज़ यहाँ पे हो चुके हैं, तो धीरे धीरे हम 1 लाख की तरफ यहाँ पे भी बढ़ रहे हैं, राइट। तो चलिए आ जाते हैं आज हम इस पर हम आज डिस्कस करने वाले हैं कुछ stock for the swing trading, ठीक है। तो हम कुछ Swing trading का मतलब क्या होता है कि पोजिशनली जिसको आप बाय कर रहे हो, जैसे मान लीजिए आज आपने बाय करा, 2-3 वीक्स के लिए उसको होल्ड करा या फिर 3-4 वीक्स के लिए, जब तक भी आपका टाइम फ्रेम है, तो वो intraday नहीं होता, basically it is for more than 3 और 4 डेज, तो आप उसको Swing trading की तरफ देख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ से अगर मान लीजिए इन्वर्ट हेड एंड शोल्डर बन रहा है, तो फिर नीचे की तरफ आके ये ब्रेकडाउन आपने शॉर्ट ले लिया, तो आप इस मूव को कैप्चर करने का ट्राई करोगे। यहाँ पे कभी कभी कुछ लोग पुल बैक्स में निकल, निकल जाते हैं, फिर वापस से नीचे की तरफ आ जाता है, राइट। तो इस तरीके से आज हम कुछ स्टॉक डिस्कस करने वाले हैं। ये तो क्रूड ऑयल खुला हुआ है, तो मैं आपको अभी बता देता हूँ कि कौन से कौन से stocks हम ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो पहला हम देख लेते हैं आंध्रा पेपर, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अभी डेली चार्ट लगाया हुआ है, एक बार पहले इसको वीकली पे देख लेते हैं कि किस तरीके से ये बना हुआ है, ठीक है। वीकली चार्ट पे अगर आप देखोगे तो आज तक का ये यहाँ पे हाई जो था 600 के आसपास इसने बनाया हुआ है, ठीक है। अभी क्या पे चल रहा है 414 के आसपास, लेकिन अभी क्या है बड़े अच्छे स्टेज पे है। अगर आप इसको थोड़ा जूम इन करके देखोगे, पुरानी अगर आप चीज़ें भूल जाओ तो देखो यहाँ पे क्या हुआ, पहले इसने इनिशियली इधर एक असेंडिंग ट्रायंगल टाइप का पैटर्न इसने बनाया था, उसके बाद यहाँ पे इसने क्लियर कट यहाँ पे ब्रेकआउट लिया, ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे इसने यहाँ पे सपोर्ट लिया, जैसे कि पुल बैक्स जनरली लेते हैं, फिर वापस से एक ऊपर की तरफ रैली दिखाई। अब ये क्या कर रहा है, वापस से कंसोलिडेशन पैटर्न में ये यहाँ पे बन चुका है, राइट। तो हो सकता है कि अभी आने वाले टाइम में ये ऊपर जाके इस तरीके से यहाँ से एक और ब्रेकआउट दे दे, राइट, क्योंकि अभी भी इसके अंदर स्ट्रेंथ दिख रही है, जब तक कि nifty भी सपोर्टिंग है तब तक यहाँ पे भी एक स्ट्रेंथ दिख रही है। तो थोड़ा और जूम इन, जूम इन करके अगर आप देखोगे वीकली चार्ट पे, तो यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल इधर बना हुआ है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे लिए स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा हो गया यहाँ पे। तो अगर आप देखोगे एक सेकंड में इसका हाई और लो देख लेता हूँ बड़ी वाली कैंडल का, तो 416 एंड 407, तो आप देखोगे कि सिर्फ 7 से 8 रुपए की रेंज में ही पिछले 2 वीक से ये स्टॉक बना हुआ है। तो दैट मीन्स काफ़ी स्क्वीज पैटर्न यहाँ पे बन चुका है एंड हो सकता है कि आने वाले टाइम में ये ऊपर की तरफ एक अच्छा मोमेंटम हमें दिखा दे, राइट। तो यहाँ पे जस्ट बिकॉज कि एक स्टॉप लॉस छोटा है एंड यहाँ पे क्या है कि प्रीवियस ब्रेकआउट जब जब से इसने यहाँ पे किया था उसी के अराउंड यहाँ पे ये होवर कर रहा है, तो हो सकता है यहाँ से अब ये अपवर्ड ट्रेजेक्टरी के अंदर निकल जाए, राइट। तो मंडे को अगर मान लीजिए जैसे nifty bank nifty भी थोड़ा सपोर्ट करते हैं तो ये ऊपर की तरफ निकल सकता है, राइट। इसको मैं एक बार यहाँ पे लगा लेता हूँ। डेली चार्ट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी रेड कैंडल्स यहाँ पे बन रही थी, लेकिन अब इसने क्या है एक डब्लू पैटर्न बनाने का ट्राई कर दिया है, तो हो सकता है यहाँ से एक ब्रेकआउट हमें दे दे। जो थोड़े अग्रेसिव प्लेयर्स हैं वो छोटा स्टॉप लॉस भी रख सकते हैं डेली चार्ट पे, एंड वीकली चार्ट के हिसाब से ये वाला एसएल रहेगा। 3-4 रुपये का फ़र्क है, बहुत ज़्यादा फ़र्क इसके अंदर आएगा नहीं, राइट।
तो हम यहाँ पे देख लेते हैं कि इसका जो हाई है यहाँ पे समवेयर अराउंड 415 का हाई है, या फिर मैं एग्जैक्ट हाई आपको बता ही देता हूँ, यहाँ पे चार सौ पंद्रह, चार सौ सोलह, ठीक है। तो 416 के ऊपर जब ये निकलेगा तभी हम इसको बाई करेंगे। मान लीजिए यहाँ पे मंडे के दिन या मतलब वेडनेसडे के दिन गैप डाउन खुल जाता है, नीचे चला जाता है, तो हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट ही नहीं होगा। हमें क्या चाहिए, बस यहाँ पे कहीं खुले एंड जैसे ही ये निकलेगा 416 के ऊपर हम इसको बाय कर लेंगे। एक दो मिनट जैसे उसने सस्टेन किया 416 पे तो हम इमीडिएटली उसको बाय कर लेंगे एंड ऐसा लगा देंगे हम 407 का एंड फिर इसको हम पोजिशनली लेके चले जाएंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो, देखो आप इंपॉर्टेंट थिंग यहाँ पे ये है कि स्टॉक में कोई भी बताऊँ वहाँ पे आपको रिस्क रिवॉर्ड एंड जो साइकोलॉजी है वो आपकी मेंटेन रहनी चाहिए। मान लीजिए आपके पास दस हज़ार रुपये हैं तो आप कितना भी कॉन्फिडेंट हो तो उसमें नॉट मोर देन थाउजेंड या फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ आपको उसके अंदर लगाना नहीं चाहिए। यही हमारी रिस्क मैनेजमेंट होती है। मान लीजिए आपके पास एक लाख रुपये है, आपको तीन stocks बाय करने हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप उस कैपिटल को जैसे पाँच पार्ट में अगर आप डिवाइड करते हो तो बीस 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 हज़ार के आपके पास चंक्स आ जाते हैं, तो उसके अंदर आप सिक्सटी थाउजेंड से ज़्यादा आप इन्वेस्ट नहीं करोगे एंड सिक्सटी थाउजेंड जो होंगे वो भी आप तीन stocks के अंदर डिवाइड करोगे। मैं आज आपको तीन stocks बताने वाला हूँ, तो हर स्टॉक में आपको ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड का ही ईच बाय करना है। ये मैं हर वन लाख कैपिटल के ऊपर बात कर रहा हूँ, जैसे भी आप अपने कैपिटल के हिसाब से उसको मैनेज कर सकते हो। तो अगर ट्वेंटी थाउजेंड का अगर आप ये लेते हो तो फिर हर स्टॉक पे आपको दो से तीन हज़ार का रिस्क लेना पड़ेगा एंड उतने ही आप क्वांटिटी बाई कीजिए जिसकी वजह से, जैसे मान लीजिए ये चार सौ सोलह है एंड यहाँ पे चार सौ आठ, तो आठ रुपये के एस एल में जितनी क्वांटिटी आपकी आती है जिससे कि दो हज़ार का ही लॉस हो सकता है, उतनी ही क्वांटिटी आप उसमें बाई कीजिएगा, राइट। तो इससे क्या होगा, हमारा जो है कैपिटल भी बचा रहेगा। तो ओवरऑल वन लाख के ऊपर हम छः परसेंट का यहाँ पे रिस्क लेके चल रहे हैं, two percent on each stock, ठीक है। तो आप ये पोजिशनली इसको कर सकते हो, ठीक है। तो हम इस बार एक बार कंपनी के बारे में भी देख लेते हैं कि कंपनी किस तरीके की है। और देखो गाइस, स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी है, वरना फिर आपका जो है साइकोलॉजी एंड रिस्क और सारी चीज़ ख़राब हो जाएगी, उससे फिर फ़ायदा नहीं होगा। तो मार्केट कैप जो इसका सोलह सौ करोड़ की कंपनी है, पीई इसका काफ़ी नीचे चल रहा है, R O C and R O E काफ़ी अच्छे हैं इसके, डिविडेंड यील्ड भी इसकी अच्छी है, बुक वैल्यू थ्री नाइन्टी एट पे थोड़ा सा बस उससे हाई चल रहा है, तो ये चलता है इतना बुक वैल्यू के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो that is also a good scenario, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि इसके जो है कॉन्स कुछ भी नहीं है, प्रॉज में आप देखोगे ऑलमोस्ट डेट फ्री हो चुकी है एंड वन टाइम से बुक वैल्यू पे चल रही है, डिविडेंड यील्ड भी अच्छी है, क्वार्टर भी अच्छा है, डिविडेंड प्रॉफिट भी अच्छा आया है, वर्किंग कैपिटल भी इसकी अच्छी आई है। गाइस देखो कितना भी सारी चीज़ें अच्छी हो, लेकिन अगर आपने स्टॉप लॉस नहीं लगा रखा ना तो कोई फ़ायदा नहीं है उस चीज़ का, ठीक है। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ क्योंकि अगर मान लो ये स्टॉक ऐसा नहीं है कि कितनी भी अच्छी हो, कोई बैड न्यूज़ आ गई तो स्टॉक जो है चार सौ जीरो भी जा सकता है। आपने पहले भी देखा होगा रिलायंस पावर वगैरह जो थे, रिलायंस इंफ्रा थे, कितने सारे stocks, Vakrangee, P C jewellers, Yes bank, D H F L, जो जो चार सौ पाँच सौ पे ट्रेड करते थे, सबके सब जीरो पे आ चुके हैं, राइट। तो आपको ऐसा लेकर नहीं चलना है कि ये चीज़ जीरो नहीं आ सकती है। हम बस यहाँ पे एक प्रोबेबिलिटी की बात कर रहे हैं जहाँ पे आपको चार सौ सात या चार सौ आठ या एट मैक्स चार सौ पाँच पे अगर ये आ जाता है तो आपको निकलना ही निकलना है, अगर ट्रेड एग्जीक्यूट होता है तो। अगर गैप डाउन खुल के नीचे चला जाएगा तो हम वैसे भी उसके अंदर ट्रेड लेंगे नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे आप प्रॉफिट लॉस देख लेते हो, अभी पहले नेगेटिव था फिर ये पॉजिटिव की तरफ आ गया एंड यहाँ पे काफ़ी अच्छे इसने रिजल्ट्स दिखाए हैं, ठीक है।
और हम थोड़ा और नीचे चले जाते हैं कि शेयर कैपिटल जो था, रिजर्व्स भी इसका थोड़ा इंक्रीज़ होता जा रहा है। एक सेकेंड, हाँ रिजर्व्स भी अगर आप देखोगे तो इसके इंक्रीज़ होते जा रहे हैं धीरे धीरे करके। एंड जो है टोटल एसेट्स, ठीक है, हाँ मेनली तो बोरोइंग और यहाँ पे रिजर्व्स और बोरोइंग्स आपको देखनी चाहिए कि ये एक इंक्रीजिंग ट्रेजेक्ट्री में है एंड ये डिक्रीजिंग ट्रेजेक्ट्री में है, तो तभी वो अच्छी एक कंपनी मानी जाती है, राइट। तो हम एक बार थोड़ा और नीचे आ जाते हैं कि कैश फ्लो भी इसके काफ़ी अच्छे हैं एंड प्रमोटर्स ने भी जो है थोड़ा सा अभी स्टेक बाई किया हुआ है एंड एफ I eyes ने भी थोड़ा सा अभी बाई किया था, डी I eyes ने थोड़ा एग्जिट किया है, जो कि I think जो हिस्सा है वो एफ I eyes ने उनसे बाई कर लिया है, ठीक है। तो अभी भी ऐसा नहीं है कि कंपनी में कुछ खराबी चल रही है, सारी चीज़ें एकदम पिक्चर परफेक्ट लग रही है एंड लेवल भी काफ़ी अच्छा है, तो इसको डेफिनेटली बाई किया जा सकता है, राइट। तो आप इसको नोट करके रख लीजिएगा कि आपको इसके अंदर वेडनेसडे से ट्रेड लेनी है, ठीक है। तो अभी ये अपवर्ड ट्रेजेक्टरी की तरफ बन चुका है। नेक्स्ट स्टॉक हम देख लेते हैं बीटा ड्रग्स। तो गाइज अल्फा ड्रग्स नहीं है, ये बीटा ड्रग्स है, ठीक है। तो हम यहाँ पे वीकली चार्ट एक बार देख लेते हैं। वीकली चार्ट पे किस तरीके से दिख रहा है। अभी आप देखोगे कि जो प्रीवियस मोमेंटम था वो अपवर्ड की तरफ था, यहाँ पे फिर इसने कंसोलिडेशन किया, इधर ही इसने ब्रेकआउट दे दिया था इधर की तरफ, फिर वापस नीचे आके एक कंसोलिडेशन पैटर्न में है एंड हो सकता है ये यहाँ पे एक असेंडिंग ट्रायंगल वाली चीज़ बना रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी चांसेस हाई हो जाते हैं कि एक ब्रेकआउट लेवल के आसपास है ये इधर। तो हमें पूरा ब्रेकआउट का तो वेट नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे एसएल अभी काफ़ी छोटा लग रहा है हमारे लिए। तो मैं एक बार आपको थोड़ा जूम इन करके दिखा देता हूँ, एक सेकेंड। हाँ, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कि वीकली चार्ट पे अभी भी थोड़ा अच्छा चल रहा है एंड यहाँ पे एक छोटे से एसएल का यहाँ पे लेवल है, तो 799 का यहाँ पे आप एसएल डाल के 828, आप 840 के ऊपर आप इसको बाई कीजिएगा, तो यहाँ पे लगभग चालीस रुपये का एसएल रहेगा। एंड हम जो टारगेट लेके चलेंगे मिनिमम वन इस टू टू तो हमें लेना ही लेना है, उसके बाद फिर बाद में देखेंगे, ठीक है। तो ये जो stocks मैं आपको बता रहा हूँ ये थोड़े लंबे टाइम फ्रेम के लिए आप इनके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। तो हम हज़ार का टारगेट लेके चलेंगे कि ऑल टाइम हाई के आसपास ही आ जाए, क्योंकि ये लेवल अगर ब्रेक होता है तो सीधा अगला जो रेजिस्टेंस इसको फेस होगा वो साइकोलॉजिकल लेवल हज़ार पे ही इसको मिलेगा, राइट। तो इसको भी अब मैं डेली चार्ट पे आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से है। तो यहाँ पे देखो कितना पिक्चर परफेक्ट यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन जा रही है कि किस तरीके से ये बन रहा है एंड यहाँ पे भी एक बेस फॉर्मेशन हो रहा है। तो जैसे ही ऊपर की तरफ निकलेगा यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग के बाद एंड 838, देखो अगर आप डेली चार्ट के हिसाब से देख रहे हो तो, तो 830 के ऊपर ही आपको बाय कर लेना चाहिए, लेकिन अगर आप वीकली के हिसाब से देख रहे हो तो 840 का आप वेट कीजिए कि किस तरीके से बनता है, तो 840 के ऊपर हम बाय करेंगे। गैप डाउन खुल जाता है, नीचे जा रहा है तो हमारा ट्रेड वैसे ही ट्रिगर ही नहीं होगा, तो आपको इसके अंदर एंट्री भी नहीं लेनी है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने आपको ये स्टॉक बताया है बीटा ड्रग्स। इसके बारे में भी हम देख लेते हैं कि फंडामेंटली ये कंपनी किस तरीके से है।
एक सेकंड, हाँ बीटा ड्रग्स। तो यहाँ पे देखोगे कि 800 करोड़ की ये कंपनी है, स्टॉक का जो पी है लगभग 25-30 चल रहा है, लेकिन आजकल फार्मा कंपनीज जो है वो काफ़ी हाई लेवल के पी पे काम कर रही है। R O C and R O E भी काफ़ी अच्छा है, बुक वैल्यू से थोड़ा सा ऊपर है, वो तो कोई बात नहीं। आजकल बुक वैल्यू पे अच्छे stocks मिलते भी बहुत कम है, जैसे आंध्रा पेपर मिल गया वो बाई चांस की बात थी, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखोगे कि कंपनी ने डेट भी रिड्यूस करा है, जो ग्रोथ प्रॉफिट है 35% का दिया हुआ है एंड 3 ईयर से आर ओ ई भी काफ़ी अच्छा है, वर्किंग कैपिटल भी इसने कम करी है। तो company is repeating profit not paying dividend, पर डिविडेंड पे करना it's not compulsory because company कई बार क्या करती है अपने फंड्स को री इन्वेस्ट कर देती है बिजनेस के अंदर भी instead of giving the dividends, right. तो यहाँ पे आप नेट प्रॉफिट देखोगे वो भी धीरे धीरे इंक्रीज ही हो रहा है, 5 से 15 करोड़ या 16 करोड़ पे ये लोग आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे कि नेट प्रॉफिट जो है राइट इधर भी बढ़ी जा रहा है। तो यहाँ पे रिजर्व्स में अगर आप देखोगे तो पैसा बढ़ ही रहा है, पहले 24-25 करोड़ था, अब यहाँ पे 133 करोड़ यहाँ पे हो चुका है। बोरोइंग्स भी जो है वो काफ़ी कम है, ऐसा नहीं है कि इंक्रीज़ हो रही है, स्टेबल हो गई है यहाँ पे काफ़ी टाइम से, तो ठीक है। तो इन्होंने डेट भी काफ़ी अच्छे से रिड्यूस किया हुआ है। यहाँ पे भी आप देखोगे कि पहले 2020 में 66.6% था, अब 66.7% थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है मार्जिनली। बट यहाँ पे इंटरेस्टिंग थिंग क्या है कि एफ I I's ने थोड़ा सा इसके अंदर स्टेक लिया है 0.29% का, जीरो से तो बेटर ही है कि कुछ इन्होंने स्टेक लिया है, एफ I I भले एग्जिट कर रहे हो, बट मेन क्या है कि पब्लिक के पास वो शेयर गई नहीं है, राइट। तो आप इस तरीके से भी फिल्टर आउट कर सकते हो stocks को कि किस किस तरीके से ये परफॉर्म कर सकते हैं, राइट। तो अभी हमने दो stocks डिस्कस करे हैं, Andhra paper and Beta drugs, and last हम डिस्कस कर लेते हैं रोटो पंप्स नाम से है। तो रोटो पंप्स भी है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरे को यहाँ पे। अगर आप वीकली चार्ट देखोगे तो यहाँ पे इसके बाद ज़्यादा हिस्ट्री तो है नहीं, तो यहाँ पे इसने काफ़ी देर कंसोलिडेशन किया, एक यहाँ पे ब्रेकआउट लेवल था, ब्रेकआउट के बाद इसने काफ़ी अच्छा यहाँ पे टारगेट भी अचीव किया है, राइट। अब उसके बाद ये नीचे आया एक पुल बैक से, यहाँ से भी इसने एक ब्रेकआउट दिया था, तो यहाँ पे भी एक हैमर कैंडल यहाँ पे बना रहा है पुल बैक्स के ऊपर, तो ये काफ़ी अच्छा लेवल होता है इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, राइट। तो गाइस जनरली आप देखोगे कि जब हम intraday में शेयर ट्रेड करते हैं तो हम ये ब्रेकआउट पर ट्रेड करते हैं, लेकिन हम जो पोजिशनली जो जाते हैं वो यहाँ पे पुल बैक्स पे लेते हैं ताकि एक कंफर्मेशन भी हमें मिल जाए एंड फिर ये अच्छा मोमेंटम कर जाए, राइट। तो आप यहाँ पे देखोगे कि कितना अच्छा है इसने प्यारा यहाँ पे हैमर बनाए रखा है, तो 320 के नीचे हम एसएल रख लेंगे एंड यहाँ पे जो इसका हाई है 344 का, तो 345 पे आपको बाय करना है एंड 320 का यहाँ पे एसएल रहेगा, राइट। तो आप इसको भी ट्रैक कर सकते हो, अगर वेडनेसडे के दिन में काफ़ी अच्छा मोमेंटम करता है। यहाँ पे आप देखोगे कि इसने यहाँ पे काफ़ी सारे एसएल हिट करा के ये ऊपर की तरफ आया, तो हो सकता है कि अब ये अपवर्ड कंटिन्यू यहाँ से कर जाए। तो फ्लैट ओपनिंग के बाद आपको वेट करना है कि कब ये 345 का लेवल ब्रेक करता है एंड यहाँ पे 320 पे आपका एसएल हो जाएगा। तो मिनिमम यहाँ से वन इस टू टू का टारगेट आप प्रोजेक्ट कर सकते हो कि अराउंड 400 का हम यहाँ पे टारगेट लेके चल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में अचीव हो जाएगा, बट हम स्लो एंड स्टेडीली कह रहे हैं कि 2-3 महीने के हिसाब से हम इसको होल्ड रखेंगे, राइट। हो सकता है ये 2-3 दिन में भी हो जाए, क्योंकि जब ब्रेकआउट हो रहा होता है तो फिर काफ़ी अच्छे से स्पीड में होता है, राइट। वीकली चार्ट पे भी आप देखोगे तो यहाँ पे एक हैमर बना हुआ है एंड यहाँ पे वन इस टू टू का टारगेट प्रोजेक्ट करके हम यहाँ पे चल सकते हैं। तो रोटो पंप्स के बारे में हम देख लेते हैं कि फंडामेंटली कैसी कंपनी है, कुछ रेड फ्लैग तो नहीं है।
जस्ट अ सेकेंड, हाँ, तो रो-, रोटो पंप्स अगर आपने यहाँ पे लगा लिया तो ये हज़ार करोड़ की कंपनी है। तो आप देखोगे मैंने 500 से 1500 करोड़ के बीच की ही कंपनी चूज़ की है कि थोड़ा अच्छा उसके अंदर ग्रोथ का सिनेरियो यहाँ पे मिल सकता है। तो इसका R O E, R O C बढ़िया है, पी भी थोड़ा सा ज़्यादा है पर ठीक है, चलता है इतना। 342 पे ही चल रहा है, बुक वैल्यू से थोड़ा हाई है, डिविडेंड यील्ड कुछ तो डिविडेंड दे ही रहा है, 409 का इसका हाई है। तो हम टाइप, प्रोजेक्ट करेंगे कि ये ऑल टाइम हाई के आसपास चला जाए। Might be interesting capitalising cost, तो ठीक है, थोड़ा सा रेड फ्लैग है पर इतना चलता है। हम आपको चार्ट वाइज थोड़ा देखेंगे, delivered a good growth and expected to have a good quarter, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम देख लेते हैं बाकी जो पी, बाकी जो stocks के पी आप देखोगे कि 38, 76, 45 पे चल रहे हैं, ये अभी 30 पे ही है। तो हो सकता है अगर ये 40 तक भी जाए तो भी इसके, अ, प्राइस में काफ़ी अच्छी से एक, अ, अपवर्ड ट्रेजेक्ट्री में जा सकता है। यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी जो काफ़ी इंक्रीजिंग टेरिटरी में है, अ, ये तो वैसे क्वार्टर वाइज है, इतना इसका वैल्यू नहीं है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ये भी थोड़ा सा इंक्रीजिंग, अ, ट्रेजेक्ट्री में ही जा रहा है, 0, 5, 10, 15, फिर 35 पे अभी आ चुका है नेट प्रॉफिट। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा सिनेरियो, हमारे रिजर्व्स भी ये काफ़ी अच्छे से बिल्ड कर रहे हैं, 150 के आसपास आ चुके हैं। डेट भी थोड़ा साथ साथ इंक्रीज हो रहा है, बट जिस हिसाब से रिजर्व्स इंक्रीज हो रहे हैं उतने बोरोइंग्स इंक्रीज नहीं हो रही है। तो फंडामेंटली भी आई डोंट थिंक कि इस कंपनी में कोई इशू, अ, है। थोड़ा सा ये ज़रूर है कि प्रमोटर्स ने स्टेक रिड्यूस किया है, लेकिन वो वाला जो स्टेक है वो एफ आई आईज ने बाई कर लिया है, ना कि पब्लिक ने। देखो गाइज, ये एक चीज़ आप दे-, देखना कभी आप stocks में कि प्रमोटर से अगर एफ आई आईज के पास जा रहा है पैसा तो इट्स वेल एंड गुड कि चलो कोई बात नहीं, ऐसा कोई मेजर रेड फ्लैग नहीं है। लेकिन प्रमोटर से अगर पब्लिक के पास जा रहा है तो इट्स अ रेड फ्लैग। जैसे आप येस बैंक या डी एच एफ एल के केसेस में देखोगे तो पब्लिक ज़्यादा ओन कर रही है उस चीज़ को, ना कि एफ आई आईज या डी आई आईज। तो अगर बड़े प्लेयर्स ओन नहीं कर रहे, पब्लिक ओन करके वैसे भी कुछ होगा नहीं उस चीज़ का, राइट। तो आपको ये भी चीज़ें, अ, ध्यान में रखनी है। तो अभी यहाँ पे भी कोई मेजर रेड फ्लैग तो है नहीं एंड काफ़ी अच्छे लेवल पे ये बना हुआ है, तो आप इसको भी बाय कर सकते हो। तो हमने कौन से कौन से स्टॉक डिस्कस करे, अ, Andhra paper, Beta drugs and Roto pumps. तो आप ये ए बी आर या फिर ए आर बी कंपनी का नाम भी है, ठीक है। तो फिर ए बी आर आप ये बाय कर सकते हो stocks, अ, वेडनेसडे के दिन पे, ठीक है। तो आप ये सारे stocks को अपनी वॉच लिस्ट में लगा लीजिए, जैसे ही इसका डे हाई या वीकली हाई इसका ब्रेक होता है तो आप इसको बाय कर सकते हो। And if you like the video then do subscribe to the channel. So that's all for today guys, right.